हलो दोस्तो नमस्कार आप पड़ रहे हैं राजस्तान का इत्यास जिसमें टोपिक चल रहा है मेवाड का राजवन्स मेवाड सूर्वीरों की भूमी रही है यहां के हजारों ललनाओं ने धदकती जावाला में हंस्ते हंस्ते अपने प्राणों की अहूती देदी मेवाड के राजचिन्य में एक पंक्ति आंकित है जो दर्ड राखे धर्म को तिहीं राखे करतार जो दर्ड राखे धर्म को मतलब है जो अपने धर्म की रक्षया करता है तिहीं राखे करतार यानि कि उनकी भगवान रक्षया करता है एक स्तान पर लंबी एक स्तान पर लंबी अवद को यह ये एक लिंग नाज जी के दिवान है यानि कि अपने आपको ons के दिवान मानते हैं जानकारी के सरोट अबुन हचारव अब देज्ट के यहाँ पर ने वार में दोस हैं ईक तो गुहल और एक शि कोद्यावश पहले यहां पर सिस्ोद्यावश हुआ है और इसरा गुहिल वंस हुआ है अबुल फजल इसके बारे में क्या कहता है देखिए अबुल फजल कहता है कि इरान में एक नोशेखा आदिल है और इस नोशेखा आदिल का वंसज है गुहिल गुहिल ने गुहिल वंस की स्थापना की थी तो यहां पर अबुल फजल कहता है कि इर राजस्थान का नोसे का आदिल है उसका नोसे का आदिल है उसमें गुहिल हुआ था ये गुहिल का वंसद है करनल जमस्टोड के अनुसार मेवाड राजमस के जो लोग हैं वो विदेशी हैं किसके अनुसार करनल जमस्ट के करनल जमस्टोड के अनुसार राजस्थान की बात हो कर्नल जेमस्टोड का नाम नहीं आए ऐसा हो नहीं सकता एक जेनगरंथ है जो सत्रुन जे महातम में दुआरा लिखा गया है इसके अनुसार गुजरात में एक वल्लभी स्थान है जिसकी राजधानी है आनदपुर और इस वल्लभी स्थान का राजा है शीलादिते और शीलादिते की राणी का नाम है फुस्पावती पुस्पावती का और शीलादिते का पुत्तर है गुहिल जिन होने 566 इस्वी में मेवाड की स्तापना की थी दौर्ट देखें जेन्गूरंत की कोकिष्ष ने बनाया था, स्त्रुंजे महाथम में एक सतान है गुजरात के एक वलभिय स्तान है और वलभिय सतान की राजदानी आनदपूर्य यहां के राजह सीलादीते और इनकी रानी का नाम फुस्पावती है शिलादिते और फुस्पावती का एक पुत्त था गुहिल जिनों होने 566 इस्वी में मेवार की स्तापना की और अधिक से अधिक इतिहासकार इसी बात को सत्ते बानते हैं कि शिलादिते और पुस्पावती का जो पुत्त था गुहिल उन्होंने ही 566 श्में मेवाड की स्तापना की थी यह बाद ज्यादा सत्य मानी जाती है किनके नुसार गुहिल ब्रहमनों के वसच थे ये परसन बनता है तो हमारा answer होना चाहिए डौक्टर गुहिल जो किके वसच थे गुहिल के वसच थे और डौक्टर गुरी nombre suggestion के नुसार गुहिल सर्य वसच थे तो परसन बन सकता है कि मेवाड का जो गुहिलवस था वो किन के अनुसार सुरियवसी था सुरियवसी के बात का समर्थन कौन करता है तो आंसर होना चाहिए डॉक्टर गोरी संकर ओजा एउ महुनोत नेंसी महुनोत नेंसी के अनुसार मेवाड राजवस की चोईश साखा है जिसमें दो साखा परमुक है एक साखा गुहिलवस की और दूसरी साखा सिसोध्यावस महुनोत नेंसी के अनुसार मेवाड राजवस की चोईश साखा है जिसमें दो परमुक वस है एक गुहिलवन्स और दूसरा है सिसोधियवन्स पहला है गुहिलवन्स ये है मेवार इसके सवस्तापक है गुहिल यानिकि 50687 में गुहिलवन्स की स्तापना की जाती है मेवार की मेवार के संस्तापक हैं गुहिल 566 में गुहिल द्वारा गुहिल वंश की स्तापना की जाती है अब ये देखिए इसका एक इंपोर्टेंड मैतोपुन गुहिल वंश के बाद में एक इंपोर्टेंड मैतोपुन साथ सकाता है बपारावल या काल भोज बपा रावल को काल भोज के नाम से जाना जाता है अब देखें ये मेवार का इतियास है इसमें बहुत सारे सासक हुए है अपन तो सभी सासकों का वर्णन नहीं दर्साया जा सकता जो परमुक परमुक सासक है जो मोश्ट मोश्ट सासक है उनके बारे में आपको बताया जाएगा बपा रावल जिसको अन्य नाम किसे नाम से जाना जाता है काल भोज बपा रावल है वो हारितरीशी के सिसे माने जाते हैं वो हारितरीशी की गायच राते थे बपा रावल हारित रिशी के सिसे हैं वो हारित रिशी की गायच राते थे और हारित रिशी के आश्री वाद से ही बपा रावल काल भोज ने चितोड के सासक मानमोरिये से चितोड का दुर्ग जिता था देखे दुबारा देखे यहां पर हारित रिषी के आश्रिवाद से बथ्पा राव्ल ने चितोड के सासक मानमोरिये पर पर 734 से में आकर्मन किया था जिसमें चितोड के सासक मानमोरिये की हार हो जाती है और बपा रावड की विजे हो जाती है जीत हो जाती है बपा रावड काल भोज के जो काल था उसमें सोने के सिकों का परचलन था तो यहाँ पर ये बहुत अच्छा परचलन बनता है कि सोने के सिकों का परचलन किस राजा के काल में था मेवार इत्यास में सोने के सिकों का किस राजा किस सासक के काल में रहा तो हमारा आंसर होना चाहिए बपा रावल या काल भोज मेवाड का वास्त्रिक संस्तापक भी बपा रावल या काल भोज को कहा जाता है वैसे तो मेवाड की स्तापना किस ने की थी गुहिल ने की थी गुहिल कोई संस्तापक माना जाता है पन्तु मेवाड का वास्त्विक संस्तापक का जो धर्जा है वो बपारावर या काल भोज कोई दिया जाता है बप्पा रावड ने नागदा को अपनी राजधानी बनाया और इसी नागदा पर एकलिंग नाज जी का मंदिर भी बनवाया तो मुश्ट परसना मारा क्या था मेवाड में सोने की सिकों का परचलन किस राजा के समय हुआ बप्पा रावड या काल भोज मेवाड के परमुक्षासकों में एक सासक और है अलहट जिसका नाम अन्य नाम है अलूरावड इन्होंने आहड कहां पर है उद्धेपुर में इन्होंने आहड को अपनी राजधानी बनाई इनके समय नोकर साई सिकों का परचलन था रून की राजकुमारी हरिया देवी से इनका विवाह हुआ था दुबारह देखें मेवाड के परमुक्षासकों में एक सासको और आता है अलहट या आलूरावल इन्होंने आहड को अपनी राजधानी बनाया इनके समय नोकर साई स परचलन था हुन की राजकुमारी हरिया देवी शेन का वहाँ था अभी अभी जो राजस्तान की भरती हुई थी उनमें कुछ फेपर हुए थे उनमें एक परसन आया था कि नोकर साई सीकों का परचलन वेवाड के किस सासक के समय हुआ था तो आपका आप अब आहां पर आंसोर होना चाहिए था अलहट या आलूरावल क्या परचलन है था नोकर साई सीकों का परचलन किस सासक के समय हुआ था अलहट या आलूरावल आज के हमारे most person क्या बनते हैं कि गुहिल वंस की स्थापना किस ने वेकब की गुहिल वंस की स्थापना गुहिल ने 566 इस्वी में की महुनोत मेंसी के नूसार मेवाड राजवंस की कितनी साखा है तो हमारा अंस्वर होना चाहिए चोईस साखा और दो परमुक कौन कौन सी है तो गुहिल वंस और शिसोधिय वंस यहाँ पर एक बहुती most person बनता है वो क्या है कि किस रिषी के आशरी वाद से बपा रावल ने चितोड के साखामानमोर्य को प्राजित किया था बहुती अच्छा वर्षन है कि किस रिषी के आशरी वाद से बपा रावल ने चितोड के साखमानमोर्य को प्राजित किया था तो मैरा अंस्वर होना चाहिए हारित रिषी के आशरी वाद से और एक परसन ये भी है सोने के सीकों का परचलन वाला वो आपको बताए दिया और आज का जो लास्ट मौस्ट परसन था कि नोकर साइशिकों का परचलन किस राजा के समय हुआ अलट या आलू रावल के समय तो प्लिज वीडियो को पूरा देखा करो और मैंने पिछे के वीडियो में जालोर का मैं इतिहास पढ़ा चुका हूँ जालोर के बाद में रन थंबोर का इतिहास भी पूरा करा दिया गया है दो पार्टों में और इसके बाद में तीसरा अज मेरिया संबर के चुहान भी मैंने दो पार्टों में पूरा करवा दिया है अब मेवाण राजवन सह वो थोड़ा सा बड़ा है तो पिच्छे की वीडियो भी देख लेएं जी अच्छा लगे तो चैनल को सब्सक्राइब भी करें जी